थख गयों, किसी को प्यार का मतलब बताते बताते, रोज उनसे रिक्वेस्ट करते करते, कि वो तुमसे बात करे, तुमहारे लिए थोड़ा वक्त निकाले, जैसे तुम उनसे बे मतलब प्यार करते हो, वैसे वो भी तुम्हें करे, तो सुनो, तुमने अपनी पूरी कोशिश कर ली ना उन्हें समझाने की और फिर भी उन्हें तुम्हारी बात समझ नहीं आ रही है तो कोई बात नहीं हाँ ये बात शायद सुनने में बुरी लगे लिकिन जहां सिर्फ तुम्हें इन्वेस्ट किये जा रहे हो बार बार उन्हें ये एहसास दिला रहे हो कि तुम्हें उनकी कितनी जरूरत है इसलिए इसलिए उन्हें तुम्हारी जरूरत नहीं है देखो कोई इतना भी ना समझ नहीं होता है कि उसे ये पता ही ना हो कि एक रिष्टे में क्या जरूरी होता है और क्या नहीं, बस गलती यहां हो रही है, कि तुमने खुद से फोकस हटा के उन्हें लाइमलाइट में रख दिया है, जो असल में इसके हगदार भी नहीं है, क्योंकि जिनें रिष्टों का मतलब पता होता है, वो हमेशा बैलन्स बना के रखते हैं, रिष्टे में इक्विल क्योंकि रिष्टे जजबात से बनते हैं, सबरदस्ती से नहीं, इसलिए कभी भी, कभी भी किसी को फोर्स मत करो, कि वो आपके साथ रुगे, आपको छोड़ के कभी न जाए, क्योंकि क्या होता है न, जब आप किसी को रुखने के हजार रीजन्स देते हो, तो वो कोई ना कोई एक रीजन ढूंडी लेते हैं, आपसे दूर जाने का, जितनी बार आप उन्हें ये एहसास देलाओगे, कि वो आपके पास क्यों रुखे, उन्हें लगेगा, कि आप उन्हें बांद कर रख रहे हो, क्योंकि कहीं न कहीं, उन्हें यहीं लगता है, कि आपकी वज़ा स उनका स्पेस ओफ रीडम खत्म हो गया है, तो बहतर है, उनकी इस गलत फैमी से उन्हें रहा करो, और खुद से भी आजाद करो, वो क्या है न, उनके साथ होते हुए भी, तुम खुदी को अकेला महसूस करोगे, इसलिए कोई शक्स अकर छोड़ कर जा रहा है, या जाना च जाता है, तो उसे जाने दो, रोको मत, क्योंकि ऐसी जबरदस्ती की नस्दी के उसे बहतर, सुकून की दूरी ही अच्छी है, हमीशा याद रखना, जब इनसान का जमीर बिखने लगता है, तो उसकी ना कीमत भी घड़ जाती है, इसलिए कभी भी, कभी भी मांगने वाले स खड़े मत होना, चाहे प्यार हो या पैसा, तुम दूसरों को दे सको, खुद को ऐसा बनाना, यूं किसी के पीछे अपनी वाल्यू कम मत करो, और ना ही कभी खुद को हलके मिलो, क्योंकि एक कोहिनूर की पहचान सिर्फ उसे ही होती है, जिसे उसकी परक होती है, जो यखीन हर कोई तो फोर नहीं कर सकता, so, set your standards high, and if it's really meant to be, trust me, it will be.